नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं जीएनए लिमिटेड के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं कंपनी के रिजल्ट्स को। सबसे पहले आपको बता दें ये जो रिजल्ट हैं वो कंसोलिडेटेड हैं, आंकड़े दिए गए हैं लाख में। अब हम देख लेते हैं रिजल्ट के फॉर्मेट को। तो सबसे लास्ट में जो कॉलम दिया गया है उसमें दिसंबर बीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पे जो कॉलम है वो सितंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो हैं दिसंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट। तो अब हम देखते हैं third number point total income को। दिसंबर 20 क्वार्टर में इनकम थी सत्ताईस हजार छह सौ अट्ठाईस लाख की, सितंबर 21 क्वार्टर में ये हुई तैंतीस हजार नौ सौ अस्सी लाख की और दिसंबर 21 क्वार्टर में जो टोटल इनकम रही वो रही तीस हजार एक सौ छब्बीस लाख की। तो दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में अगर हम देखें तो हमें टोटल इनकम में वृद्धि होते हुए दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें टोटल इनकम में कुछ कमी होते हुए दिखाई देती है। अब हम बात कर लेते हैं टोटल एक्सपेंसेस की। सबसे नीचे दिए गए हैं। दिसंबर 20 क्वार्टर में एक्सपेंसेस थे चौबीस हजार अट्ठाईस लाख के, सितंबर 21 क्वार्टर में ये हुए तीस हजार छह सौ नब्बे लाख के और दिसंबर 21 क्वार्टर में एक्सपेंसेस रहे सत्ताईस हजार आठ सौ पंद्रह लाख के। दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमें एक्सपेंसेस बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें एक्सपेंसेस में कुछ कमी होते हुए दिखाई दे रही है। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की। तो बात करते हैं हम seventh number point profit oblique loss before tax की। दिसंबर 20 क्वार्टर में 3,599 लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स थे। सितंबर 21 क्वार्टर में तीन हजार दो सौ नवासी लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स रहे। और अगर हम बात करें दिसंबर 21 क्वार्टर में तो यहाँ पर हमें 2,310 लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स रहे। तो अगर हम ईयर ऑन ईयर में बात करें प्रॉफिट बिफोर टैक्स की दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें ये घटते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ भी हमें जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है उसमें कमी होते हुए दिखाई दे रही है। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के नेट प्रॉफिट की। तो नाइन्थ नंबर पॉइंट है प्रॉफिट फॉर the period. December 20 quarter में दो हजार छह सौ चौसठ लाख के नेट प्रॉफिट रहे। सितंबर 21 क्वार्टर में ये 2450 लाख के नेट प्रॉफिट में कन्वर्ट हुए हैं और दिसंबर 21 क्वार्टर में एक हजार छह सौ सड़सठ लाख के प्रॉफिट रहे हैं। तो दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर ईयर ऑन ईयर में अगर हम देखें तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट जो है वो घटते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ भी हमें नेट प्रॉफिट घटते हुए नजर आ रहे हैं। तो ओवरऑल रिजल्ट्स को देखते हैं तो कंपनी का ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट हो या क्वार्टर ऑन क्वार्टर प्रॉफिट हो, दोनों में ही हमें कमी होते हुए दिखाई दे रही है। धन्यवाद।